सबसे पहले 1901 में ब्लड ग्रूप की जानकारी हुई इसके बाद से इसे लेकर कई रोचक और दिल्चस्प शोध भी होते रहे हैं जैसा कि आपको पता है कि ब्लड ग्रूप आठ तरह के होते हैं A, B, AB और O positive या negative A, positive क्या आपको पता है कि मनुष्य के ब्लड ग्रूप पर उनका व्यवहार और व्यक्तित्व निर्फर करता हैं जी हाँ दोस्तों इस वीडियो में हम आपको कुछ विशेश ब्लड ग्रूप के बारे में बताने जा रहे हैं जिससे आप किसी के भी व्यक्तित्व के बारे में जान सकते हैं A, positive जिन लोगों का ब्लड ग्रूप A, positive होता है उनमें अच्छी नेत्रित्व शंता देखी जाती है A, positive रक्त समूह वाले लोग अच्छी तरीके से नेत्रित्व कर सकते हैं वे सबको साथ लेकर चलने और सबका विश्वास हांसिल करने में यकिन रखते हैं अगर आपका रक्त समूह A, positive है तो आप A, positive, A, negative, O, positive और O, negative ब्लड ग्रूप का ब्लड ले सकते हैं A, negative A, negative रक्त समूह वाले लोगों को मेहनती माना जाता है ऐसे लोग मेहनत करने से पीछे नहीं हटते हैं कठिन और लगातार काम करने में भी इनको कोई परहेज नहीं है ये लोग मानते हैं कि मेहनत का कोई विकल्प नहीं होता जिन लोगों का blood group A, negative है उन्हें A, negative और O, negative वाले लोगों का blood ही चड़ाया जा सकता है AB, positive इस रक्त समूह वाले लोगों को आसानी से समझा नहीं जा सकता है ऐसे लोगों को समझना बहुत मुश्किल होता है किसी को नहीं पता होता है जोगे कब क्या सोच सकते हैं क्योंकि उनकी प्रकिर्ती कभी भी एक जैसी नहीं होती है AB, positive, universal receiver होता है यानि उसे AB, positive, AB, negative, O, positive, O, negative, A, positive, A, negative तथा B, positive वा B, negative कोई भी रक्त चड़ाया जा सकता है AB, negative negative रक्त समू वाले लोगों का दिमाग बहुत ते चलता है इन लोगों को बहुत बुद्धिमान माना जाता है इस blood group के लोग आसानी से किसी की बात को समझ लेते हैं उनका दिमाग उन सब बातों को समझ लेता है जिने आम तोर पर लोग नजर अंदाज कर देते हैं ऐसे लोगों को जरुवत पढ़ने पर AB, negative A, negative B, negative और O, negative blood group चड़ाया जा सकता है तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा आप हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे यूटिव चैनल मेल बिहार को सब्सक्राइब करें धन्यवाद